नमस्कार आप सभी का स्वागत है हमारी एको नई वीडियो में आज की इस वीडियो को देखकर आपको ये पता चल जाएगा कि असलियत में पाकिस्तान के हालात कितने ज्यादा खराब हो चुके हैं और वहां की पब्लिक को अब ये भी पता चल गया है कि एक्शुली में पाक तो पहले हम ये वीडियो देखेंगे विडियो के बात बात करेंगे इस वीडियो को लेकर ओरिजिनेल वीडियो का लिक्शिप्स न मिल जाएगा तो चेक आउट जरूर करें साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने बेल आइकन को बना पर जरूर दमाना है तो चलिए हमार यह उस मलक छा बनेगा, मैं आप से बोलता हूँ, जा बनेगा, पुझ ने हैं ? عوام نکلتی ہے अपने जोर पे तीका उसमें एकी लीडर होता है जो निकालता है अवाम को महंगाई कि यहां पे फाल्टीज निकाल रही है लिक्तिन अवाम खुद निकले पता है किसी लीडर के लोगों को पता चले अवाम को पता चले कि यार वाक्री जो है, न, अतर्त्विस पिस रही है, अगर अमआम पिस रही है उनको नजार नहीं आ रहा कि यह प्रिदियों पर जाता है वह बंका भी बंक करने पिसद must पे पिट्रॉल कि समरी हुए ठिक है न, वहां पर पेट्रॉल जाएगा, जा करें क्या गरीब आवाम पिट्रॉल दर्वाइबत बताएं वोगोंने गाड़िया खड़ी कर दी हैं मैंने अपनी आंकों से देख और बताएं कि हमारे मुल्क का बनेगा क्या मैं आप से पूछता हूं कि का बनेगा मुझे किसे समय का जवाब निगिला मैंने पिछले दीनों एक बंदे से बात कर रहा था हम दो तो टके के भी नहीं रहे थी कहना मुझे उस वक्त बात की समझ नहीं है मैंने फिर थोड़ा सा उस पर एक्स्प्लें किया कि आपका मतलब क्या है चैसा बंगलादेश बात में हुआ जैसे आपको पता है कैसे हुआ बंगलादेश ठीक है न तो वहां का टका हमारी करंशी से ज़्यादा होगी है तो हम दो टके की नहीं रहा है एक दीनी बना था तीन रुपाकिसान के और एक रुपाइ एंडिया का रेट तो वाल्यू यह है टॉलर कोहां से कहां पे चला गया है आप अपताए नहीं मुझे टॉलर का नीचे लाने के लिए अपने तो नहीं लानों आपने तो … नहीं लाना हमारे वजीर खजाना इसाथदासाब जो बढ़के मात्वे पे जिमें ऐसे ले आओंगा मैं जहाज में बैठ गया हूं तो सवह पे डालर आ जाएगा तो उन्हों नहीं आगे क्या कर लिया अब जो देने जमाते मिलके एक से ट्रॉन जमाते, एक एक स्वीरियंस जमाते अब चरो खान साथ को लगा लेगी चार साथ जी खान साथ ने मौलक का बेरा गर्ड़ कर गया बाकी 71 साल जहां पे गया उसमें किसी ने बेरा गर्क नहीं किया उन्हों चरो जी वह चार साल जो उन्हों ने घर कर लिया अब तो ठीक करने है ना तो ठीक करने के लिए सारे एक्सपीरियंस ज्याफता लोग अगटे हो गए हैं अब उसको ठीक तो करें ना अब 10-12 महीं ने हो गाए है आपको महसूस हुआ है इसके लावा कोई काम नहीं कोई कर्दा उतारने के लिए तो मैदान में आता है तुर्की में जलज़रा आया है लोगोंने कितनी पाकिसान से इंदाज बेदिया क्या वो पाकिसान के लिए कुछ नहीं कर सकते हैं मुझे यहां वैसलाबाद के एक बंदे ने बताया कि ता मुझे अकौंस्ट इंट्रेक्ट आई-म-फ का मैं उसमें डालता हूं पैसे ठीक है तो बताए अब लोग जब किसी पर ट्रस्ट ही नहीं करेंगे तो उस वक्त क्या होगा असर चीज़ तो यही है कि ट्रस्ट करेंगा लेकर आज यहां पर तो सब को खाने को ललगे हुए हैं ठीक कहना कम बहुत कुछ काम करने को तो कोई बंदा ही नहीं लगा हुआ मुझे बताएं को क काम कर रहा है हकूमत आगे असंबलियां तहली हो गए सारा कुछ हो कि क्या हो रहा है मौसन अक्वी साब भी वापस ले ली आप इदारे क्या है बैठे हैं मुफद की तरफाय देने के लिए पैसे नहीं है तो पैसे नहीं है भाई परोजेक्ट जो थे मौसन अक्वी साब को क्या चाहिए था कि वो परोजेक्ट वापस ले वो तो परवेजिलाई साण दी वे थे उनको तो मुकमल करना चाहिए था हो तो वा प्रोजेक्ट को क्लोज करके नई बजैनी की तक अगर हمारे लोग हुकमनान या हमारी establishment इस चती एक कमाम को बलाओ तो तो पिर आज हमारे मुलक का यहाल होता है मैं तो कहते हुआ उस्टैबलिश्मेंट संभाल ले सो जब सब कुछ वो कर रही है तो संभाल ले आप पुन के संभाले हुषा लियो. लोगों को तो मुलक में चीफ औवादमी स्थाफ का नाम बता रहे हैं किसी का नाम बता दे मुझे तो दोस्तों आपको वीडियो जरूर पसंद आए होगी थोड़ी इस वीडियो को लेकर अगर हम बात करें तो जैसा कि हमने इस वीडियो के अंदर देखा है दो बाते एक तो हमने जिस सक्स को देखा हैं उसने महंगाई को लेकर यहाँ पर बात की है और उसका कहना यह है कि पाकिस्दान के जो हालात है न वो अब बहुत जादा खराब हो चुके हैं महंगाई इतनी ज्यादा हो चुकी है कि पेट्रोल जो है तीन सो रुपए जा रहा है जो खाले पीने की चीज़े जो आज से एक दो साल पहले सो रुपए में मिल रही है इसके अलावा एक और बात इस आदमी ने यहां पर वीडियो के एंड में बोली है और वो सची बात बोली है उसने आर्मी को लेकर बोली है पाकिस्तान मेंếtट करते हैं आर्मी को कि वह चली पावर में है। तो वो खुल कर मैदान में आ जाए हटाए इन हुकमारानों को और खुद सासन करें उसने जो जनरल मुशरप ने जब टेकोर किया था उस टाइम की बात भी कही कि जब उस टाइम पर भी जनता को इतनी महगाई का सामना नहीं करना पड़ा तो उसने उस बात को दोराते हुए क क्योंकि आयम प ने सरकार को जो टेक्स बढ़ाने का जो बात कही है वो आर्मी को पसद नहीं आए क्योंकि आर्मी पाकिस्तान के अंदर बहुत ज्यादा बिजनस करती है और अगर आयम प सुगर के उपर और दूसरी जो तीजे है बिजली हो गई और भी वह सारे कारकाने है जिनके माल के उपर अगर सरकार टेक्स बढ़ाती है तो वो काम तुमा के आर्मी करती है तो अगर टेक्स बढ़ेगा तो आर्मी का माल कम बिकेगा आर्मी का माल मेंगा हो जाएगा तो आर्मी को वो चीज पसंद नहीं आई इसलिए पाकिस्तान ने आयमेप की शर्त भी नह नहीं आई अभी तक तो दोस्तों बागी आप इस वीडियो को लेकर क्या सोचते हैं अपनी राय कमेंट बोक्स में जरूर देना मिलेंगे हम अगली नहीं वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद